किचन सिंक चूज़ करने में काफ़ी दिक्कत आती है कि जो एसएस की सिंक आती है जहाँ क्वार्ट्ज की सिंक आती है, उन दोनों में से बेस्ट कौन सी है। सिंगल बाउल सिंक लगानी है आपको, डबल बाउल सिंक लगानी है, दोनों में से महंगी कौन सी पड़ेगी, सबसे ज़्यादा लाइफ किसकी है, कौन सी बेस्ट है। डीलर डीलर जो रहते हैं वो आपको बेवकूफ़ कहाँ बनाते हैं, कैसे आपको नकली चीज़ दे देंगे, उससे कैसे बचना है, क्योंकि इसको लगाना इजी है, कोई भी आप चूज़ करो, एसएस की करो, क्वार्ट्ज की लगो, लेकिन अगर वो थोड़े टाइम बाद ख़राब हो गई, उसकी रिप्लेसमेंट करने लगे, उसमें खर्चा भी बहुत जाता है, टाइम भी बहुत जाता है। तो आज की वीडियो में मैं कंप्लीट आपको बता दूंगा कि आपको एसएस की स्टेनलेस स्टील की लेनी है या क्वार्ट्ज की लेनी है, दोनों में से बेस्ट कौन सी है। लास्ट में मैं आपको एक चीज़ और बताने वाला हूँ, दोनों का प्राइस क्या है इस समय 2023 में प्राइस क्या चल रहा है, कहाँ से सस्ती मिलेगी और कौन सा अच्छा ब्रांड है जिसकी आप यूज़ कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास ऑप्शन होता है सिंगल बाउल का। सिंगल बाउल क्या हो गई, एक मतलब सिंपल सी होगी, और होता है डबल बाउल। इन दोनों में से मोस्टली लोग चूज़ करते हैं। तो आपको चूज़ कैसे करना है, सिंगल बाउल आप वहाँ चूज़ करो, यहाँ किचन का साइज छोटा है और जहाँ आप दो तीन लोग हो घर पे, तो सिंगल बाउल बेस्ट आपके लिए। और डबल बाउल आपको वहाँ यूज़ करनी है, यहाँ आपकी किचन भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, भले लोग तीन चार हैं लेकिन सिंगल डबल बाउल वहाँ लगाओ, काफ़ी ज़्यादा अच्छी वो दिखेगी। स्टैंडर्ड साइज़ की मैं बात करूँ, आप सिंगल बाउल में 24 बाय 20 इंच की आप लगाओ, कितनी, 24 बाय 20 इंच की लगाओ। डेप्थ उसकी कितनी होनी चाहिए, 10 इंच होनी होनी चाहिए। डबल बाउल में 33 बाय 22 बाय 10 इंच की हो तो बेस्ट है, उससे बड़े में भी आ सकती है, आपके पास काफ़ी ऑप्शन होते हैं। अभी हम बात करते हैं इसमें जो स्टेनलेस स्टील की होती है उसमें दो टाइप की आती है और यही गड़बड़ होती है, यही आपको वेंडर बेवकूफ़ बना देते हैं। एक आती है प्री स्ट्रेस सिंक और एक आती है हैंडमेड। प्री स्ट्रेस से आपको आइडिया लग रहा है कि वो मशीन से, हाइड्रोलिक से बनाई जाती है, मशीन की हेल्प से, और वो काफ़ी पतली होती है, मतलब एक एम एम उसकी मैक्सिमम थिकनेस आपको देखने को मिलेगी और वो देखने में ही पता चल जाती है कि ये मशीन से बनी होगी। और हैंडमेड कौन सी होती है, जिसकी थिकनेस ज़्यादा होती है, एक एम एम से तीन एम एम तक थिकनेस रह जाती है उसकी। और इसमें आपको लेनी है हैंडमेड का, इस समय काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड है, लोग हैंडमेड लेते हैं, आप भी हैंडमेड ले सकते हो। लेकिन उसमें एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी हैंडमेड आप लो तो उसमें 304 ग्रेड मांगना, कितना, 304 ग्रेड। और यहीं वेंडर आपको दे देते हैं प्रीमियम बोल के, जो 202 ग्रेड की होती है या 304 ग्रेड से कम होती है, और वो थोड़े टाइम बाद उसमें क्रोजन लग जाती है, रस्ट लग जाती है, क्योंकि पानी वाला एरिया है। अगर 202 ग्रेड या 304 ग्रेड से कम लगाया तो वो ख़राब होना ही होना है। और जो वेल्डिंग होती है उसमें की हुई वो भी ख़राब हो जाती है। हैंडमेड में ये दिक्कत रहती है क्योंकि उसमें वेल्डिंग की होती है। तो आपको एक अच्छे ब्रांड के साथ ही जाना है। ब्रांड में आगे आपको बताने वाला हूँ लास्ट में कौन सा आपको ब्रांड यूज़ करना है। बात करें इसमें एसएस की मैं पहले बात कर लेता हूँ, फिर मैं आपको क्वार्ट्स का बताता हूँ क्वार्ट्स में क्या अच्छा है क्या बुरा है। तो एसएस में इजी टू क्लीन होती है, आराम से साफ़ हो जाती है, कोई दिक्कत इसमें नहीं रहती है। फिर इसमें क्या होता है, इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा है, मतलब लाइफ काफ़ी टाइम लोगों की 20 से 30 साल लाइफ रह जाती है अगर वो एसएस की सिंक यूज़ करते हैं। फिर इसमें क्या होता है, कोई क्रैक्स आपको देखने को नहीं मिलेगा और जॉइंट्स प्रॉपर से सील्ड होते हैं इसके, तो कोई लीकेज भी नहीं होती है पानी की। और इसमें एक चीज़ क्या होती है, आपका कोई कॉर्नर टूटने का डर वगैरह कुछ नहीं होता, क्योंकि बहुत हैवी हैवी होती है। ये चीज़ ध्यान रखना, जो हैंडमेड बनी होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी होती है। नॉइज़ की प्रॉब्लम इसमें रहती है। काफ़ी बार क्या होता है, इंसुलेशन लगाई होती है उन्होंने नीचे में, आपका देखा होगा ब्लैक कलर की होती है वो इंसुलेशन लगाई होती है कि बर्तन अगर इसमें डलेंगे तो इसमें आवाज़ कम होगी, लेकिन उतनी साउंड साउंड उसकी रहती रहती है। बिल्कुल अगर आप कहो नॉइस बिल्कुल ख़त्म नहीं होती है। एक ड्रॉबैक है किसका, एस एस सिंक का, कि उसमें आवाज़ आती है बर्तनों की। ये चीज़। कलर्स की अगर हम बात करें तो कलर्स आपको ज़्यादा इसमें नहीं देखने को मिलेंगे, ग्रेइश और ब्लैकिश, थोड़ा ग्रेइश मोस्टली कलर इसका रहता है, तो ये एक ड्रॉबैक हम इसका बोल सकते हैं। और इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, जब कभी भी आप सिंक लो, जो उसका ड्रेन ट्रैप होता है या जो नीचे पाइप लगती है, असेसरीज जो रहती है मोस्टली साथ में आती हैं, वो उसमें भी वेंडर्स क्या करते हैं, डुप्लीकेसी कर देते हैं। भले आपको सिंक 304 ग्रेड की दे देंगे, लेकिन वो ख़राब क्वालिटी की होती हैं और वो काफ़ी कॉस्टली होती हैं। आपको पाँच पाँच सौ रुपये का एक पीस पड़ेगा, तो वो भी आपको चेक कर लेना है कि अच्छी क्वालिटी की है, अच्छे प्लास्टिक की है कि नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब आते हैं क्वार्ट्ज सिंक पे। क्वार्ट्ज सिंक की अगर हम बात करें, क्वार्ट्ज सिंक होती है, granite sink भी उसको बोलते हैं, क्योंकि मोस्टली 80% जो इसका पार्ट होता है वो ग्रेनाइट से बनता है और 20% इसका अर्किल रेजिन जो आता है वो उससे। इसमें एक सबसे अच्छी चीज़ है, इसमें आपको नॉइस नहीं आएगी इतनी ज़्यादा एज़ कंपेयर टू एसएस। इसमें नॉइस की प्रॉब्लम कम रहती है, एसएस में इससे ज़्यादा रहती है, ये एक चीज़ इसमें। दूसरा चीज़, अगर आप अपने घर में एक प्रीमियम लुक देना चाहते हो अपने आ, किचन को, तो इसमें आपको कलर्स काफ़ी मिलेंगे। आपको जो भी कलर्स, आपका जिस कलर का काउंटर होगा, क्योंकि काउंटर्स आजकल काफ़ी कलर्स के आ रहे हैं, तो आपको चाहते हो कि आपका सिंक भी उसमें दिखे। आपको ब्लैक कलर चाहिए ब्लैक में मिलेगा, वाइट में मिलेगा, हर एक कलर में आपको जो ग्रेनाइट क्वार्ट्ज सिंक रहती है वो मिल जाएगी। ये काफ़ी अच्छी इसकी चीज़ है। दूसरा, लुक के मामले में सबसे अच्छी है ये, एसएस से काफ़ी ज़्यादा अच्छी ये दिखती है। लाइफ की अगर हम बात करें, लाइफ इसकी भी काफ़ी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एसएस, दोनों की लाइफ बराबर हम लेके चल सकते हैं। स्क्रैच की प्रॉब्लम इसमें भी ज़्यादा नहीं रहती है। और काफ़ी लोग कहते हैं कि सर ये ग्रेनाइट की है तो ये क्या करेगी, स्टेन लेगी अपने अंदर और इसमें पोर्स होंगे तो अंदर इसमें आ, वो पानी जाएगा तो ख़राब हो सकती है। ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि इसमें रेजिन पड़ा होता है और ये नॉन परमेबल है, मतलब अंदर इसके पानी नहीं जाता है, ना आपको इसमें स्टेन देखने को मिलेगी, ना आपको इसमें जो स्क्रैच रहते हैं वो देखने को मिलेगी। एक दिक्कत होती है जो क्वार्ट्ज सिंक होती है, जब उसकी फिक्सिंग की जा रही होती है तो उसके लिए स्किल्ड लेबर चाहिए होता है, क्योंकि इसमें दो ऑप्शन होता है दोनों में। अगर लगाने के लिए आप टॉप माउंटेड भी लगा सकते हो, मतलब आपकी जो होगी ग्रेनाइट जो आपका काउंटर होगा उससे ऊपर ये सिंक आपको दिखती है। एक वो ऑप्शन भी होता है, एक होता है अंडर माउंटेड जो ग्रेनाइट के नीचे आपको दिखेगी। आप कोई भी ऑप्शन लगाते हो, क्वार्ट्ज सिंक को लगाने के लिए आपको स्किल्ड लेबर की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अनस्किल्ड अगर लेबर इसको लगाने जाएगी तो मोस्टली देखा गया है उनसे ना तो ये लगती है, ऊपर से क्या करते हैं इसको तोड़ भी देते हैं, इसके कॉर्नर्स टूटने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जब इसकी फिक्सिंग हो रही होती है उस दौरान इसके टूटने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं एज़ कंपेयर टू एसएस। लेकिन एसएस का ऐसा कुछ नहीं है, एसएस को अनस्किल्ड लेबर जिसने एक दो बार लगाई है वो भी लगा सकता है और फ्यूचर में भी उसके ना कॉर्नर्स टूटने के डर है ना कुछ। लेकिन इसमें जो इसकी फिल्म होती है, ऊपर इसके फिल्म लगाई होती है, एक शीट्स मतलब लगा लो एक पेंटेड रेजिन लगाया होता है, वो निकलने के चांसेस रहते हैं लाइफ के साथ। दूसरी चीज़ क्वार्ट्ज सिंक को ना लेने का एक कारण है कि ये महंगी बहुत ज़्यादा होती है। मतलब अगर हम आगे हम कॉस्ट की बात करने ही वाले हैं, ये एसएस से काफ़ी ज़्यादा महंगी रहती है, तो अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो आप इस क्वार्ट्ज सिंक के साथ जा सकते हो। अभी मैं दोनों का प्राइस बताता हूँ, सिंगल बाउल का अगर एसएस की लेते हैं या क्वार्ट्ज की, या डबल बाउल एसएस की या क्वार्ट्ज की, फिर मैं बेस्ट ब्रांड बताऊंगा जिसमें सब कुछ मटेरियल और सस्ते रेट में आपको मिल जाएगी। देखो अभी इसका करते हैं प्राइस का कंपैरिजन। अगर आप देख रहे हो स्केयर सिंगल बाउल सिंक है जो, तो आपको अड़तीस सौ इकतीस की मिलेगी, फिर कोई इकतीस सौ की है, कोई तैंतीस सौ की आपको मिल जाएगी, कोई अट्ठाईस सौ की, कोई सत्ताईस सौ की, कोई इक्कीस सौ की, कोई छब्बीस सौ की, कोई दो हज़ार की, कोई पाँच हज़ार की, मतलब दो हज़ार रुपये से इसका स्टार्ट हो जाता है। बाकी साइज़ और आपको कौन सा ग्रेड लेना है। लेकिन अगर हम बात करते हैं जो क्वार्ट्ज की आती है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा आपको दिख रहे हैं, लेकिन पाँच हज़ार, पाँच हज़ार दो सौ चार, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट अगर हम देखें पाँच हज़ार, मतलब मोस्टली आपको पाँच हज़ार से कम में सिंगल बाउल भी नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन कलर्स और वेराइटीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती हैं।
ऐसा होता है। आज कहाँ चुरवाया? काला सा ही है। तो चिल्ला रहा है
इसीलिए ऑप्शन हम क्या रखते हैं, एसएस की मेरे ख्याल में ठीक रहती है, क्योंकि दो हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाएगी और तीन सौ चार ग्रेड भी आपको दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा।
चिल्ला रहा है।
ये जो आप देख रहे हो रिहू, रूही कंपनीज़ की हैं। फिर हम जो डबल बॉल होती है उसकी बात करते हैं। आप देख रहे हो आठ हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये की, सात हज़ार की, एसेसरीज पूरी साथ में होती हैं, मतलब हैंडमेड और जो दूसरी आती है प्री स्टार, दोनों इस रेंज में मिल जाएंगी। ये सामने आप देख रहे हो ये हैंडमेड है तीन सौ चार ग्रेड की, कितनी तीन सौ चार ग्रेड की, नौ हज़ार आठ सौ की, सात हज़ार पाँच सौ की, छः हज़ार पाँच सौ कुछ की, तो मतलब पाँच से छः हज़ार रुपये में प्री स्टार स्टार्ट हो जाएंगी। और देखो पाँच हज़ार, पाँच हज़ार एक सौ सैंतीस और अच्छी क्वालिटी की। फिर हम बात करते हैं अगर क्वार्ट्ज में इसमें जाते हैं डबल बाउल में, तो वो फिर से महंगी ग्यारह हज़ार एक सौ चौबीस रुपये की आपको मिलेगी, सैंतीस बाई अठारह बाई नौ की। और फिर दूसरी मिलेगी आपको ग्यारह हज़ार एक सौ चौबीस रुपये में, मतलब कलर आपको अगर ग्रे लेना है या ब्लैक लेना है तो क्वार्ट्ज का एक ही ड्रॉबैक है, वो महंगी काफ़ी ज़्यादा है, प्रीमियम लुक देती है, महंगी काफ़ी ज़्यादा है और टूटने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, तो इसलिए मैं क्वार्ट्ज नहीं प्रेफर करूँगा, हैंडमेड आप एस एस की लो। फिर हम बात करते हैं बेस्ट ब्रांड की, तो मेरे हिसाब से रूही कंपनी है ऑनलाइन, वो आपको बेस्ट जैसे भी आपको चाहिए, सिंगल बाउल चाहिए, डबल बाउल चाहिए, हैंडमेड चाहिए, फ्री सेट चाहिए, क्वार्ट्ज चाहिए, हर एक देगी और फ्री में एसेसरीज वो आपको देती है, वारंटीज देती है। तो Ruhe कंपनी की अगर आप चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप डायरेक्ट बाय भी कर सकते हो, कोई फोर्स नहीं कर रहा। लेकिन एक बार क्योंकि उनकी जो हमारे जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, ऑन ऑनगोइंग जो भी प्रोजेक्ट्स हैं, सब में हम Ruhe कंपनी की यूज़ कर रहे हैं। रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, प्राइस हमें उस क्वालिटी, जो क्वालिटी हमें चाहिए थी उस क्वालिटी में वो प्राइस सबसे कम है जो क्वालिटी हमें चाहिए थी, क्योंकि इसकी थिकनेस, इसकी जो वेट, वो काफ़ी चीज़ें मैटर करती हैं, वो सब चीज़ें हमें Ruhe कंपनी में मिल रही हैं, तो इसलिए हम उसको बाय करते हैं। बाकी आप भी बाय कर सकते हो, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। बाकी इसके रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन होगा आपका, आप कमेंट करना, हम उसको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। Thank you guys.